आगे बढ़े, बात करें किसानों की तो देखिए, किसान संगठनों का आज bharat bandh का ऐलान है और प्रदर्शनकारियों का आज और बड़े पैमाने पर आंदोलन होगा। सरकार और प्रदर्शनकारियों के बीच तीसरे दौर की बातचीत भी फेल हुई है। कल 6 घंटे तक मैराथन बैठक चली, लेकिन नतीजा नहीं निकल पाया। Rajasthan में भी किसानों का बंद का ऐलान है। Congress ने आज बंद का समर्थन किया है और Rajasthan Congress ने बंद को समर्थन का ऐलान करते हुए उधर डोटासरा ने kisan andolan के समर्थन में बंद का आह्वान किया है। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी शशि मोहन शर्मा हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। शशि, आज पूरे देश भर में किसानों की तरफ से bharat bandh का ऐलान किया गया है। Rajasthan में इसका असर जो है वो कितना देखने को यहाँ पर मिल सकता है, किस तरीके से नुकसान जो है वो प्रदेश सरकार को यहाँ पर आज के बंद की वजह से झेलना पड़ सकता है?
ये नुकसान तो, आर्थिक नुकसान तो होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन किसानों का कहना है कि उनके नुकसान को कोई नहीं देख रहा।
हम्म हम्म हम्म
एमएसपी पर खरीद के लिए जो कानून बनाने की बात थी उसकी पालना होनी चाहिए थी, तो उनका नुकसान नहीं होता तो वो भी किसी का नुकसान नहीं होने देते।
हम्म
और किसानों की तरफ से बंद का आह्वान है, माकपा की तरफ से बंद का आह्वान है और साथ में Congress भी इस बंद को समर्थन दे रही है।
हम्म हम्म
दरअसल किसान अड़े हुए हैं, सरकार के रवैयों से नाराज है और अब वो बंद का आह्वान कर रहे हैं।
हम्म
बंद दरअसल किसी समस्या का समाधान नहीं है, लेकिन बंद एक ध्यान आकर्षण के लिए कि जनता का ध्यान भी उनके मुद्दे की तरफ जाए।
हम्म हम्म
वो जनता जब तक निर्बाध बेरोक टोक अपना जीवन सामान्य तरीके से चला रही थी, जब बंद होगा लोगों को परेशानी होगी तो उनको, किसानों को लगता है कि जनता का ध्यान भी उनकी मांगों की तरफ जाएगा।
हम्म हम्म जी।
ऐसे में आज शहीद स्मारक पर किसान इकट्ठा होंगे और शहीद स्मारक पर इकट्ठा होने के बाद किसान जयपुर के बाजारों में भी निकलेंगे और संभवतः बंद कराएंगे।
हम्म हम्म हम्म
अब ये बंद बलपूर्वक होता है, पुलिस रोकती है नहीं रोकती है, ये नोटिस करने वाली बात होगी।
हम्म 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 इसके लिए पुलिस और प्रशासन किस तरीके से अलर्ट मोड पर है, किस तरीके से पुलिस प्रशासन की तरफ से तैयारियां की गई हैं?
हालांकि Congress ने समर्थन दे दिया है। ये प्रशासन इस मामले में अलर्ट इसलिए भी रहता है कि जनता का नुकसान नहीं है।
हम्म जी।
अगर कोई गाड़ियां निकलेंगी, दुकान खुलेंगी तो टकराव की आशंका रहती है, तो किसी तरीके से लॉ एंड ऑर्डर नहीं बिगड़े इसकी कोशिश पुलिस की रहेगी।
हम्म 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 ठीक।
तो बंद कराने के लिए अगर कुछ लोग निकलते हैं तो वहां पुलिस मौजूद भी रहेगी।
हम्म हम्म
शांतिपूर्ण प्रदर्शन रहे उसमें किसी को कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन जो Congress ने समर्थन दिया है उनका भी यही कहना है कि वो शांतिपूर्ण बंद को समर्थन दे रहे हैं, हिंसा की कोई जगह नहीं।
हम्म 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 ठीक है, ठीक है शशि मोहन, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए।